Hello everyone, welcome to my channel Home Chef. आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ malpua ke की रेसिपी। होली में मालपुए तो सभी बनाते हैं, पर अगर आपका इस बार कुछ डिफरेंट खाने का मन है या मालपुए का बैटर ज़्यादा बन गया हो तो उससे ये रेसिपी ट्राई करें। ये बहुत अच्छी लगती है और कुछ डिफरेंट भी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले सूजी लेंगे, एक कप सूजी, दो कप मैदा, एक कप शुगर पाउडर, थोड़ा सा सौंफ और थोड़ा ड्राई कोकोनट डालें, एक चम्मच इलायची पाउडर डालें और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर दें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध को डालने के पहले थोड़ा गर्म कर लें, उसके बाद इसमें डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और मिक्स करते जाएं। एक अच्छा बैटर तैयार करना है तो इसे अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से बैटर तैयार कर लें। और एक बार जब सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो उसको विस्कर के हेल्प से मिला लें या हाथों से फेंट लें। ये देखिए स्मूथ बैटर रेडी हो चुका है। इसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए छोड़ दें। उसके बाद चाहें तो मालपुए बनाएं या केक बनाना है तो उसके लिए एक कढ़ाई में नमक या बालू डाल दें और एक स्टैंड रख दें। उसके बाद ढक कर मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसे गर्म होने दें। फिर जिस भी बर्तन में आपको केक बनाना है उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लें चारों तरफ अच्छे से, ताकि केक बनने के बाद निकलने में आसानी हो। आधे बैटर से मैंने malpua बनाया है और आधे बैटर का केक बनाने वाली हूँ। तो इसमें डालूंगी एक बड़े चम्मच तेल और अच्छे से मिक्स करूँगी। उसके बाद इसमें डालना है इनो। इनो आप बैटर की क्वांटिटी के हिसाब से डालें, तो इतना बैटर के लिए एक चम्मच काफ़ी होगा इनो। तो एक चम्मच इनो डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दें और उसके बाद केक टिन में इसे डाल दें। फिर एक दो बार इसे टैप कर दें ताकि एयर बबल्स निकल जाए और फिर प्री हीटेड कढ़ाई में रख कर हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकने दें। 10 मिनट के बाद फ्लेम को आप मीडियम कर दें और फिर 40 मिनट्स पकने के बाद एक बार चेक कर लें। ये देखिए केक ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। एक बार टूथपिक डाल के चेक करते हैं। ये देखिए इसमें थोड़े मोड़े दाने आ रहे हैं। पाँच मिनट आप चाहें तो और पका सकते हैं या इस स्टेज पे भी उतार सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पाँच मिनट और इसे पकने दे रही हूँ। पाँच मिनट के बाद इसे निकाल लूँगी। ये देखिए केक बहुत अच्छा रेडी हो चुका है। तो इसे ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद नाइफ़ की हेल्प से चारों तरफ इस तरीके से करें ताकि केक आसानी से निकल जाए। उसके बाद एक प्लेट ऊपर रखें और इस तरीके से पलट दें। फिर थोड़ा टैप करके केक निकालें। ये देखिए malpua ke तैयार है। तो है ना कितना आसान। तो आप भी बना सकते हैं इस तरीके से malpua ke घर पर। बच्चे भी पसंद करेंगे और आपको भी ये अच्छा लगेगा। और अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं खाना चाहते हैं, क्योंकि मालपुए काफ़ी ऑयली होते हैं, डीप फ्राई करते हैं उसे, तो आप मालपुए के बैटर से, जिसमें थोड़ा कम तेल यूज़ हुआ है, उससे केक बनाइए और इस टेस्ट को एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you for watching.